इस वीडियो में बात करेंगे CoinDCX Go application के बारे में, किस तरीके से इसको यूज करेंगे, जो यहाँ पे ऑप्शंस आपको मिलते हैं वो ऑप्शंस कैसे काम करते हैं और आपके काम के कौन-कौन से जो ऑप्शंस हैं या फीचर्स आप बोल सकते हो वो हैं। सो, इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो क्लियर होने वाले हैं। मेक श्योर अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कर लें और वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको Telegram, Instagram, Twitter मिल जाएगा, आप सिंपली फॉलो कर सकते हैं। सो, सबसे पहले आपको करना क्या है, CoinDCX Go का जो एप्लीकेशन है वो आपको ओपन करना है। जो फर्स्ट लुक होगा वो कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। ये वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, कोई भी इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए नहीं है। Any benefit and loss you are self responsible. So जैसे ही आप CoinDCX Go application को ओपन करेंगे तो फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको कुछ टिप्स मिल जाती हैं, सिक्योरिटी की टिप्स आप ज़रूर पढ़ लें। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, यहाँ पे कुछ ज़्यादा है नहीं होम पे। उसके बाद प्राइजेस यानी कि प्राइस मान लीजिए। सो, यहाँ पे आपको कॉइन्स दिखाई देंगे आपको, जैसे कि bitcoin, Ethereum, bitcoin cash, Binance का जो बीएनबी है वो, और भी यहाँ पे बहुत सारे जो कॉइन्स है वो दिखाई देंगे। अब मान लेते हैं कि आपको बिटकॉइन खरीदना है तो बिटकॉइन पे आपको क्लिक करना है। बिटकॉइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसका प्राइस अलर्ट भी सेट कर सकते हैं। प्राइस अलर्ट सेट मतलब अगर यहाँ पे कोई भी, जैसे मानो कि पचास हज़ार कम हो गया, एक लाख कम हो गया, तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा लाइक व्हाट्सएप का, कि जैसे हम व्हाट्सएप पे किसी को हाई करते हैं तो उसका हाई हमें नोटिफिकेशन दिखाई देता है लाइक this, ठीक है। उसके बाद में अगर आप चार्ट देखना चाहते हैं तो व्यू प्राइस चार्ट डिटेल्स में आप क्लिक करेंगे, कुछ चार्ट इस तरीके से दिखेगा, जो कि ये चार्ट उतना अच्छा मुझे नहीं लगता है, लेकिन मेरे हिसाब से आने वाले समय में इसमें इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो अच्छे से आप जो चार्ट है उसको देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे। सो मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। अगर आप खरीदना चाहते हैं बिटकॉइन तो बिटकॉइन पे मैं क्लिक करूँगा, बाय पे मैं सिंपली क्लिक करूँगा। कितना मैं परचेज करना चाहता हूँ इन रुपीज़ में, दस रुपये का आप खरीदेंगे, कोई भी आपका चार्जेस नहीं लगने वाला है। मेरे पास लगभग छः सौ रुपये के समथिंग अभी अमाउंट है आईएनआर में आप देखेंगे। जैसे मैं मानो कि सौ रुपये का परचेज करना चाहता हूँ, मैंने सौ रुपये डाल दिया। इन बीटीसी में मुझे कितना बिटकॉइन मिलेगा वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बाय बीटीसी पे मैं क्लिक करूँगा और इसको इस तरीके से स्लाइड कर दूंगा तो यहाँ पे जो मेरा बिटकॉइन है वो परचेज हो जाएगा। मान लेते हैं कि मैं इसको बेचना चाहता हूँ तो यहाँ पे अगेन प्राइजेस में आएंगे नीचे, यानी कि प्राइस समझ लीजिए, जो आप बोलना चाहो अपनी मर्जी से, ठीक है। बिटकॉइन पे अगेन मुझे क्लिक करना होगा। यहाँ पे पहले मैंने क्या किया था, बाय यानी कि खरीदा था, बेचना चाहता हूँ तो सेल पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे इन बीटीसी में मुझे डालना होगा। मेरे पास कितना बैलेंस है बिटकॉइन में वो आप देख सकते हैं, zero point four time zero two one nine two, ठीक है। अगर मैं इसको पूरा ही बेचना चाहता हूँ इस पर क्लिक करूंगा, निन्यानवे पॉइंट तिहत्तर पैसे मिलेगा क्योंकि बिटकॉइन का प्राइस कम ज़्यादा होता रहता है। सेल बीटीसी पे क्लिक करूंगा और इसको मैं यहाँ से इस तरीके से स्लाइड करके स्क्रॉल कर दूंगा तो ये बिटकॉइन मेरा सिंपली सेल आउट हो चुका है। वापस से मेरा जो आईएनआर में जो मेरा बैलेंस है वो पाँच सौ निन्यानवे रुपये तिरसठ पैसे हो चुका है। इसी मेथड को आप फॉलो करके किसी भी कॉइन को परचेज कर सकते हैं जो भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में सिंपली आप यहाँ पे जो माई इन्वेस्टमेंट है इस सेक्शन पे आएंगे तो वो पैसा जो कि आपने ऐड किया था और उस पैसे में से आपने किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट कर दिया है। लाइक आपको मैंने सौ रुपये दे के भेजा और भेजा कि भाई आप ना एक कुरकुरे का पैकेट लेके आना पाँच रुपये का, तो पाँच रुपये का आपने सौ रुपये में से खर्च कर दिया, बचा कितना, पचानवे रुपये, ठीक है, आपके पास नाइन्टी फाइव रुपीज़ बचे। उसी तरीके से जितना आप इन्वेस्टमेंट कर दोगे, आप जितना पैसा ऐड करते हो उसमें से जितना इन्वेस्टमेंट कर दोगे जिस भी कॉइन में, वो आपका माई इन्वेस्टमेंट में दिखाई देगा। कौन से कॉइन में कितना इन्वेस्टमेंट है वो आपको जो अपना इंडियन रुपीज़ है उसका जो लोगो है उसके बाद दिखता है, उसके ऊपर जो होता है वो अमाउंट होता है, कितना कॉइन आपके पास है और उसका कितना वैल्यू बनता है, वैल्यू मतलब वर्थ, ठीक है। सो यहाँ पे अभी तीन कॉइन में होल्डिंग है वो आप देख सकते हैं, आपके जितनी भी होल्डिंग्स होंगी वो दिखाई देंगी। अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो अवेलेबल फंड होगा जो कि आप बैंक में विड्रॉल कर सकते हो। इसका जो आपका इन्वेस्टमेंट है इससे कोई लिंक नहीं है, इन्वेस्टमेंट में वो दिखाएगा जो कि आपने खर्च किया है, ये आपका प्लस नहीं होता है अवेलेबल बैलेंस में, ठीक है। अवेलेबल बैलेंस को आप बैंक में ले सकते हो। अगर आपको बैंक में लेना है माई इन्वेस्टमेंट वाला तो सेल करना होगा, ठीक है। अकाउंट पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे सबसे पहले तो जो आपका अवेलेबल बैलेंस है वो दिखता है। आप अगर ऐड करना चाहते हैं, कैसे पैसे ऐड करते हैं, तो मैंने आई बटन में लिंक दे दिया। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप CoinDCX Go का मैंने पर्टिकुलरली पूरा एक सीरीज बना रखा है, तो आप प्लेलिस्ट चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, कुछ ऑप्शंस मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले है अकाउंट सेटिंग्स, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे नॉर्मली है जो आपका केवाईसी है वो है, बैंक अकाउंट डिटेल्स आपको दिखेंगी और नोटिफिकेशन जो अलर्ट है वो। बैक कर लेता हूँ। सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हो, टू एफ ए रीसेट कर सकते हो और अपना जो ट्रांजेक्शन पासवर्ड है वो भी चेंज कर सकते हो। बैक कर लेता हूँ। उसके बाद ऑल ऑर्डर्स पे मैं क्लिक करूंगा तो आपने कब कब कौन कौन सा जो कॉइन है सिंपली वो परचेज किया था उसकी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं बड़े ही आसान तरीके से। बैक कर लेता हूँ। यहाँ पे प्राइस अलर्ट जो सेट कर सकते हैं आप, रेटिंग दे सकते हैं। सपोर्ट सिस्टम बहुत, मतलब ये आपको आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सपोर्ट सिस्टम पे मैं क्लिक करूँगा, मतलब हेल्प एंड सपोर्ट, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कि कौन से जो एप्लीकेशन है उसमें करना चाहते हैं, CoinDCX में या फिर coindcx Go में, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने मन मुताबिक सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैं coindcx Go कर लेता हूँ। सो यहाँ पे पेज रीलोड होगा, अपना जो भी ईमेल है वो डालेंगे, रजिस्टर रजिस्टर मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद में क्यूरी यानी कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, अकाउंट से रिलेटेड है या फिर केवाईसी से रिलेटेड है, आईएनआर से रिलेटेड है, क्रिप्टो यानी कि किसी कॉइन को डिपॉजिट विड्रॉल में, बाइंग में, अदर्स जो भी है। उसके बाद आप जो भी आपका सब्जेक्ट है वो डाल देंगे, जो प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग डिस्क्रिप्शन, फोटो और सबमिट, बस इतना ही। उसके बाद में आपको वेट करना है, ईमेल के माध्यम से आप उनसे चैट कर पाएंगे, बात कर पाएंगे, आपको ईमेल आ जाएगा। यहाँ पे बचा क्या, आप इनका टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, ट्विटर पे इनको फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, I hope so. मैं मिलूंगा एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।